हेलो फ्रेंड्स मैं अजित कुमार आपके यूटूब चैनल कम्टिशन कम्यूटी पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं तो दोस्तों कैसे आप सब लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई आसा करते हैं आपकी पढ़ाई काफी अच्छी खासी चल रही होग आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे और चुकि आपका पढ़ाई आल्मोस्ट खत्म हो चुका है आपका जो परिपरेशन था सीजेल एकजाम के रेगार्डिंग वो आल्मोस्ट खत्म हो चुका होगा और आप ज्यादा ज्यादा प्राक्टिस पे फोकस कर रहे होंगे और प्राक्टिस के दोरां जितने भी कोशन आपके गलत हो रहे होंगे उनका आप एनलीसिस जरूर कर रहे होंगे ठीक है और साथी साथ हम सबों के प्राक्टिस सिसन को देखे आप अपने स्किल को और इंप्रूफ करने का प्रयास कर रहे होंगे so that कि कैसे कम से कम टाइम में किस तरीके से question को analyze करके correct answer हम लोग बना सके ठीक है चलिए तो इसी कड़ी में हम आप से आसा करते हैं कि आप इसके पहले के हम सबों के अप्रिक को जरूर से देखते आ रहे होंगे तो आज हम लोग प्राक्टिसेशन तरी की तरफ चलते है तो चलिए बिना किसे deal están on लोग अपने प्राक्रिसेशनिक को शुरू करते तो आज हमारा यह प्राक्टिस सेशन का थर्ड पार्ट है ठीक है यह तीसरा प्राक्टिस सेट है देखें यहां पे आपको जो कुछन दिखाई दे रहा है इसमें हम लोग क्या करते हैं और यह जो हम लोग प्राक्टिस सेशन चला रहे हैं इस प्राक्टिस सेशन में दरसल हम लोग करते क्या है इस practice session को आपको क्यों देखना चाहिए, इसकी क्या importance है, इसको सबसे पहले हम आपको बताते चले, देखे practice session में हम सभी लोग जिस किसी भी subject का वीडियो आपको provide कर रहे हैं, जैसे English, Math, Reasoning वगएरा वगएरा ठीक है, तो जिस किसी भी subject का हम आपको practice session available करवा रहे हैं, वीडियो से रिजिस का हम आपको दे रहे हैं, इसको देखने का आपको क्या benefit मिलेगा सबसे important बाते यह हैं, तो इस बात को हम आपको बताते चले, देखे होता क्या है कि आप जैसे बहुत सारे ऐसे student होते हैं, जो exam में जाते हैं, appear होते हैं, question solve करना उनको आता है, फिर भी चोटे सीली सीली mistakes के कारण, उनका exam में या तो score कम हो जाता है, negative marking उनका बढ़ जाता है, या फिर छूट जाता है, चीक है, ऐसे बचे जिनका skill अभी डेवलप नहीं किया है, जिनकी तैयारी पूरी नहीं है, जिनोंने धेर सरा practice aid solve नहीं किया है, उनके लिए भी ये काफे important ह होता है, क्योंकि इसके माध्यम से आप देखते हैं कि किस तरीके से within time किस तरीके से analyze करके correct approach लगा के हम लोग question को solve करते हैं, क्योंकि maximum time आप में से ज्यादा तर बच्चों का यही complain होता है, यही confusion होता है, सर जब हम लोग chapter wise पढ़ते हैं, subject wise पढ़ते हैं, तब तो हम लोगो को सब कुछ समझ में आता है, लेकिन जैसे ही exam का paper हम लोगों को मिलता है, तो वहाँ पे चुकि सभी subject से misleading question आपको मिलते हैं, like math हो, reasoning हो, English हो, अब चुकि हम यहाँ पे आपको English पढ़ाते हैं, इसलिए हम यहाँ पे आपके साथ English की बात करते हैं, तो grammar के topics पढ़ते हैं, vocab section में भी गलती होती है, grammar के section में भी हम सबों से गलती होती है, समझ में नहीं आता है, जैसे यह आपको grammatical question यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है, अब इस question को देखने के बाद हम लोगों को यह समझ में नहीं आता है, कि यह जो question given है, यह grammar के कौन से topic से given है, कौन से chapter से given है, औ अब कैसे डिपलब करेंगे चुकि यह जो मिसलेनियस को स्टन आपको मिलता है तो इस मिसलेनियस को आप कैसे पाचानेंगे कैसे इसको सॉल्व करेंगे एक्जाम में तो आपके जो कन्फूजन है वो सब इनको धिकने से क्लियर होते हैं ठीक है और आपका करेक्टिव करेंगे इसका मीनिंग यादी आप समझने का प्रयास करेंगे तो उसके एक औरिंग आप में से बहुत सारे बच्चों का आंसर आएगा ऑप्शन नमबर डी ठीक है कुछ बच्चों का आंसर और भी दूसरा आ सकता है इसके पहले हम आपको कुश्चन यहां पर थोड़ा सा डिसकस करते चले दट्वाई ड्रमर प्लेज दड्रम मतलब एक ट्वाई ड्रमर क्या होता है ड्रम को इसे बजाने वाला बीट करके ठीक है ट्वाई ड्रमर तो मतलब वो जो ड्रम बजाने वाला है वो क्या है ट्वाई ड्रमर मतलब वो भी किलो होने का है ठीक है द्वाई drummer plays the drum, जो twide drummer है, वो drum बजाता है, या बजाएगा, अब देखें, यहाँ पे इसका tense क्या है, इसका tense क्या है, तो इसका tense है present in different, यह वर्ब का कौन सा फॉर्म है, तो यह वर्ब का fifth form है, और हमने आपको पहले से tense में बता रखा है, वर्ब के first form, यह वर्ब के fifth form का प्रेयोग होता है present in different में, किस में? present in different में, ठीक है, आगे फिर आपको हम बताते हैं, पहले इसको हम लोग conclude कर लें, ठीक है, तो जो twide drummer है, present in different का use, वर्तमान की बातों को बताने के लिए होता है, universal truth को बताने के लिए होता ह है, या future के sense को express करने के लिए भी किया जाता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, चलिए यहां से आगे चलते हैं हम लोग, if you press the button at the back, यदि पीछे से आप बटन को दबाएंगे, जैसे बिजली से, बिजली का जो switch होता है, हम लोग ऐसे switch दबाते हैं, तो light on हो जाता है, fan on ह हो जाता है, बात समझ में आ रही है, इंदा सेम होए, जैसे ही आप पीछे से उस button को दबाएंगे, जैसे ही आप बटन को दबाएंगे, तो जो twice drummer है, वो drum को beat करना शुरू कर देगा, ठीक है, बात समझ में आ रही है, अब देखिए, यहां पर if के बाद का जो part है, वो किसम बता जा रहा है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, तो recent future को express करने के लिए हम लोग कौन से tense का यूज़ करते हैं, present in different का यूज़ करते हैं, अब यहां पर देखिए, यह future का sense express कर रहा है, यह जो part है, यह किसका sense express कर रहा है, तो यह future का sense express कर रहा है, किसका future का sense express कर रहा है, ठ यह future का sense express कर रहा है, और यह भी future का sense express कर रहा है, ठीक है, और बीच में देखे, character के रुप में use के आ गया है, ठीक है, बात समझ में आ रही है, अब आप याद किजी हमने जब आपको future indifferent पढ़ाया था, तो वहां पे हमने आपको एक rule बताःते हैं, क्या rule बताःते हैं, वहां पर हमने आपको बताया था कि यदि कोई भी दो future का sentence कोई भी दो future का sentence एक साथ लिखा जाए एक साथ लिखा जाए तो ऐसा कोई भी word जो time और condition indicating हो ऐसा कोई भी word जो time और condition को express करता है उसके बाद जो भी sentence यह clause आएगा यह verb आएगा वो future में नहीं रहेगा उसको हम लोग लिख प्रिजेंट इंडिफरेंट में बट वो बात करता है future की वो sense express करता है future इंडिफरेंट का ठीक है जैसे इसको समझाते हुए हमने आपको simple सा example यह था इफ का इफ का यूज या तो दोनों sentence के beginning में हो सुरुआत में हो यहां पे हो या दोनों के middle में हो तो इसके बाद यहां अपर जो first sentence हाएगा इसमें sell will का use हम लोग नहीं करते यहीं बात हमने आपको बताई भी सकता है इससे कोई मतलब नहीं है यहां पर sell सबसे ज़्यादा आपके एग्जाम में जो दिखाई पड़ता है वो है ठीक है तो यदि आपके वाल इफ को याद रखेंगे तब भी आपका काम चल जाएगा ठीक है चली यहां से आगे बढ़ते हैं अब इस कोश्चन को हम लोग यहां पर एनलाइज करते हैं तो यह देखे manifest में हैं तो यह वर्ब के फ्रस्ट फॉर्म में है यहां पे लिखा हुआ होता तो घ्लत होता है और यह को espes प्रेजेंट इंडिफरेंट में बट ये से एक्सप्रेस करता है फ्यूचर एंडिफरेंट का clear तो फिलहाल इस सेंटेंस में कोई एरड नहीं है इसलिए हमारा आंसर क्या बनेगा हमारा आंसर बनेगा no substitution यह no Fact das मिनिफरेंट की यह dhrik का मिनिफ नूमिरेंग क्या होता है कई अनेक अंगिनत कही अनेक और तो टोल कीता है विव्क का मतलब होता है कुछ या थोड़ा सिवरल कै नेक हुआ मतलब सब पर नमबर डाला हुआ जैसे मा लेजे मेरे पास अलग-अलग टाइप की धेर सारे बॉल है ठीक है उस बॉल पे नमबर डाला हुआ हो 1, 2, 3, 4 and so on वो है नमबर मने नमबरिंग किया हुआ ठीक है अब इस कोशन का से मीनिंग क्या बनेगा भई तो इस नुमेरस से मिलता जूलता मिनिंग वाला वोट कौन है ओप्शन नमबर सी ठीक है काफी असान सा कोशन है इसके बाद चलते हम लोग अगले कोशन की तरफ अगला कोशन फिर से हम लोगों को देखने को मिल रहा है क्लोस टेस्ट का हमने आपको पहले से बता रखा है क्लोस टेस्ट का जो कोशन होता है इसको यदि आप ध्यान से बनाने का प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इसमें क्या दिखाई देगा कम से कम एक कोशन तो ऐसा जरूर होगा जो बिना इसको पड़े हुए समझे हुए हम यूही आसानी से बना सकते है ठीक है चलिए अब आजए यह जरा इस सेंटेंस में हम लोग देखें इस क्लोस टेस्ट के पैसेज में हम लोग पढ़ना सुरू करें इस स्टूरी को हम लोग पढ़ना सुरू करें देखे इसमें क्या कोई ऐसा question है जो हमसे बन सकता है यहां देखे a large यहां पर हम लोगों को देखने को मिल रहा है a large dash of तो large number of हो सकता है ऐसा करके कुछ हो सकता है जरा इसके option को हम लोग देख लें ठीक है इसके option को जरा हम लोग देखने का प्रयास करें question number two के option को देखने का प्रयास करें यह two में तो number of है क्या यह देखे large figure of large extent of होता नहीं है large total of तो total का यहां इसे correlation नहीं है इसमें देखे बिना sentence को पड़े हुए बिना पैसेस को बिना story को पड़े हुए एक question हमारा यहां से निकल के बन जाता है ठीक है बात समझ में यही बात हमने आपको इसके पहले के भी सारे classes में बताएं जब भी हमने आपको close test discuss किया चाहे close test के section में हम आपको question को discuss कर रहे हुँ ठीक है तो एक question कम से कम आपका निकलता ही है इसके लिए आपको क्या करने की जरूरत होती है तो आपको थोड़ा सा practice करने की जरूरत होती है तो एक कोशन देखे यू ही हम लोग बना सकते हैं अब इससे बाहर निकलते हैं अब इस स्टोरी को हम लोग थोड़ा सा पढ़ने का प्रयास करते हैं जब आप इससे स्टोरी को पढ़ेंगे तो आपको कुछ जगहों पे दिक्कत महसूस होगा क्या दिक्कत महसूस होगा आपको इसमें कुछ-कुछ hard word दिखाई देंगे जैसे आप में से कुछ बच्चो को यह significantly में भी हो सकता है क्या hard लगे ठीक है यह देखें वोवेन इंटू हो सकता है दिक्कत हो यह हो सकता है दिक्कत हो ऐसे बच्चों के लिए जिनके English Week है हम उनके लिए बात कर रहें स्कार्प्स क्या होता है बहुता नहीं हो सकता है कि आपने से कुछ बच्चों को यह फरनिस्ग होता है यह सब आपको नहीं पता यह फ्लेम प्रूफ लाइनिंग्स क्या होते हैं यह आपको नहीं पता हो सकता है ड्राइ बेल्ड्स क्या है इसमें भी आप मैंसे कुछ बच्चों को कन्फ्यूजन हो सकता है तो आईए सबसे पहले हम आपको इन सारे हाड वर्ड के मिनिंग बताते चले ठी अब इनसान के द्वारा बनाया हुआ द्धागा कैसा होता है इसमें उसकी कहानी बताएं के उसका यूज है इस में सिग्निफिकेंट significant इसको हम लोगों ने पढ़ाता सिनोनिम्स एंटोनिम्स में भी significant का मतलब होता important महत्वपून significant होता adjective adjective के लास में य जोड के हम लोग क्या बनाते एड़ बनाते तो यह यहाँ पर क्या है एड़ बनाते यह किसको qualify कर रहा है modified का है वर्ब है तो वर्ब को यह qualify कर रहा है ऐसे भी देखे एड़ वर्ब जब हमने आपको SSE के section में पढ़ाया था तो हमने आपको बताया था कि यदि किसी sentence में helping वर्ब हो तो यह देखे helping वर्ब है ठीक है आपको grammar दिख रहा है नेक्स्ट आगे यहां से बढ़ते हैं यह चलते स्पन स्पन क्या है तो एस्पीन होता है एस्पीन का मतलब जैसे गांधी जी को आपने देखा होगा चर्खे पे ऐसे कप धागा बूंते होगी ठीक है उसको क्या बोलते स्पीन करना है गोमाना ठीक है जिसे क्रिकेट में हम लोग बॉल को क्या करते हैं स्पीन बॉल होता है ठीक है तो एस्पीन का मतलब होता है घुमाना ठीक है तो रूई को धागे को वैसे क्या कहता है चर्खे पे यह इस तरीके की जो मसीन होते है उसमें स्पीन करा जाता है ठीक है उससे fine quality का धाग बुनना जैसे स्वेटर बूनते हुए कांटे पनते हुए मम्मी को दीदी को किसी इने किसी को जरूर से देखे होगे वहाँ पर क्या होता है कि जो धागा होता है काटे का यूज करके उसको महिलाई क्या करते हैं या लड़किया क्या करते हैं जो भी बुनता है scarf समझते हैं जो लड़कियां जाड़े के मौसा में इधर कान को ढखने के लिए बहनती है ठीक है तो scarf का plural है scarves ठीक है आप noun में बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं कि यदि किसी word के last में if या fe लगा हो तो उसका plural बनाने के लिए हम लोग if या fe को हटाते हैं और उसकी जगह यूज करते हैं वही लगा हुआ है वही लगा हुआ है वी एस ठीक है scarf तो यह वही वाला scarf हो गया होजियर ही जो हम लोग गंजी बनियानी नर्वियर जो यूज करते हैं यह उससे related है फ़र निसिंग क्या होता है भाई तो हमारे आपके घर में चीजों को फ़र्निस करने के लिए थोड़ा सा सुसजी तरीके से अरेंज करने के लिए curtain या इस तरीके की जो चीजों का यूज हम लोग करते हैं इसको कहते हैं फ़र्निसिंग वगेरा लिकष्ट ओते हैं तो यह अ पनिस्ग का मिनिंग आपको पता है तो आप मालीजिय कि यह सब वट यहां पर गिवन नहीं नहीं है यही अम सब्वेंगी सांते प्राबलेम होता है उसका मिनिंग नहीं आ रहा जब आगे पीच्छे बअन का मिनिंग नहीं है रहे हैं आपका दिवा काम करना बंद कर देता है तो आपको जरा सा भी परिसान होने की जरूरत नहीं है भूल लाइए कि यहां पर यह कोई वाट गीवन है यहां भी भूल लाइए कि यह भी आपको कोई वाट गीवन है इसका मिनिंग अभी हम आपको बताते चले तो इस तरीके से आप इसको इग्नोर कर देंगे यह सब पर्दा से रिलेटेड वोड यह सब एक प्रकार का कह सकते हैं कर्टेन पर्दा ठीक है यह उससे रिलेटेड वोड है तो कार्पेट होगे आप सिंप्ली कार्पेट समझ कि देखेंगे यह सब दो होता है उतले थीक है और वो सब्सक्राइड यह उसमें लगती है जिसके कारणने मजबूत होता है किसी फटे हुए टायर को देखें जो किनारे से शाबता है तो आप उसमें देखेंगे रेशेदार चीजों का यूज किया हुआ होता है ठीक है तो उसको कहते है टायर कॉड फ्लेम प्रूफ लाइनिंग्स अब यह फ्लेम प्रूफ लाइनिंग्स मतलब वह कम जोलेंसील होता है आसानी से जलता नहीं ऐसे कुछ लाइनिंग्स वाले कपड़े यूज होते हैं ड्राइब बेल्ट्स जैसे आप कार चलाते हैं या को को पढ़के समझने का हम लोग प्रयास करते हैं मैनमेड फाइबर इस फाइबर हुज केमिकल कंपोजीशन स्ट्रक्चर एंड प्रूपर्टीज आर सिग्निफिकेंटली मोडिफाइड ड्यूरिंग दा मनुफेक्ट्रिंग प्रॉसेस इसमें यह बताए गया कि जो मैनमेड फाइबर हैं दागे हैं रेसे हैं वो इस प्रकार के होते हैं जिसका केमिकल कंपोजीशन जिसका रासाइनिक जो संगठन है वो ठीक है स्ट्रक्चर और प्रॉपर्टी यह सब सिग्निफिकेंटली मोडिफाइड ड्यूरिंग दा मनुफेक्ट्रिंग प्रॉसेस इन सबों म में बहुत ज्यादा परिवर्तन देखने को मिलता है परिवर्तन किया जाता है या होता है कब होता है भाई तो मनुफेक्ट्रिंग प्रॉसेस में ठीक है मतलब इनका जब निर्मान किया जाता है उत्पादन किया जाता है तो उस समय इनके प्रॉपर्टीज में बहुत ज्य कि जो इनसान फाइबर जो बनाता है उसको वो क्या करता है इस पन करता है ठीक है क्या करता है इस पन करता है अब इनसान जो है फाइबर मैं मेड फाइबर की बात की ज़रे इनसान के द्वारा नेरमित फाइबर तो फाइबर खुद बनता है या उसको बनाया जाता है अब उस sentence कहां चले जाना चाहिए ये चले जाएगा तो अब जरा देखिए ये नेचर है जब भी इनसान बनाएगा तो उसके प्रोपरटेज क्या होगा ठीक है अब मैन मेड़ फाइवर जब भी बनेगा तो क्या होता हूँ उसको जब भी बनाया जाता है तो उसमें क्या करते हैं वी ये क्या ये नेचर है इसी प्रकार से उसका निर्मान होता है ठीक है जैसे घरनए की खेती होती है सेदंब की के एक खेती होती है ठीक है बात समझ में आ रही है तो उनका एक प्रोसेस बना हुआ हूए है कि जब भी होगा तो इसी तरीके से इसको किया जाएगा biliyor तो आब ज आड़ाई मैंमेट फाइवर का जब भी कभी निर्मान होगा तो इसी माध्यं से होगा इसी तरीके से होगा बात समझ में रहा है और अबो कि की तो शोट या रहना चाहिए स्थिट परं प्लस फ़र्म य क्या होता है उसे का जबहर्प सीष बनाते फाइबर है प्लूरल तो इस एम आर इन तीनों में से किस का यूज़ करेंगे आर का यूज़ करेंगे आप ऐसे भी इसको बना सकते हैं चली जरा option को हम लोगे हां पर देखने का प्रयास करें इस question में option को हम लोगे हां पर देखने का प्रयास करते हैं टो भी का यूज करेंगे नहीं wil वियू करेंगे नहीं तो भी कैंसल हो गया विल भी कैंसल हो गया Is आएगा नहीं आना था आर ओप्षिन नबर डी टीक है नेक्स्ट यहां से आगे पढ़ते हैं अगले कोशन के तरफ अगला कोशन नंबर तू हम लोगो को बनाना था question number two में क्या करना है तो इसको हम लोग पहले ही बना चुके large days of consumer and industrial products तो जब man-made fiber को बना जाता है उसकी जब spinning की जाती है ठीक है तो उसमें बड़ी संख्या में consumer and industrial product को मिलाया जाता है सामिल किया जाता है बात समझ में आ रही है तो इसका number हम लोग यह इसका answer था number यह हम लोग पहले ही बना चुके हैं figure का मतलब चेहरा यहां कड़ा total का मतलब आप जानते हैं यह cool extent क्या होता है बाई तो सीमा दूरी हद ठीक है जैसे हद कर दिया आपने next यहां पे चले question number three की तरफ consumer and industrial products ठीक है अब इसे बनाय जाते हैं इनको उसमें सामिल किया जाता है किसमें fiber में इन सबों के लिए fiber बनाय जाता है जैसे कि यहां देखिए such as का use किया गया है किसका use किया गया such as तो बहुत सारे कपड़े उससे बनाय जाता है या कपड़ों के लिए जो में में मेंड फाइबर है वो बनाय जाता है किनके लिए such as shirt, scarves and hosiery, home, furnishings इन सबों के लिए में मेंड फाइबर तयार किया जाता है ठीक है चले यहां पे देखे हम लोग यहां पे क्या आना चाहिए तो चुकि shirt का use किया गया जो हम लोग पहनते है scarves का use किया गया होजियरी का furnishings कभी यूज किया गया अभी यही furnishings का मतलब होता है furnishings में आपके कार्पेट भी आते हैं ठीक है और यह cotton वगेरा भी आते हैं इस category के जितने भी कपड़े हैं वो सारे के सारे सामिल होते हैं ठीक है clear है बात समझ में आ रही है तो अब देखे एक से ज़्यादा विराइटी की चर्चा हो रहे हैं कि यह सभी के लिए या इन सभी टाइब के कामों के लिए इन सभी टाइब के चीजों के लिए मैनमेट फाइबर तयार किया जाता है तो इसमें क्या किया जा रहा है, इन सभी चीजों को सामील किया जा रहा है, अब सामील करना से सम्बंदी, तो वोट यहां पर आना चाहिए, ठीक है, including मतलब सामील करते हुए, counting मतलब किनते हुए, wrap मतलब क्या हुता है, wrap का मतलब हुता है, लपेटना जैसे हम लोग कोई गिफ्ट करेते हैं किसी को बर्डे में देने के लिए ठीक है या किसी और ओकेशन पर देने के लिए तो क्या करते हैं जो गिफ्ट आइटम करेते हैं उसके जो पैकिंग करता है वह क्या बढ़ी आसा जो निन कड़ना से संबंदित अब बाहर से संबंदित और repa कौन सा है option number a clear next यहां से आगे बढ़ते हैं अगले question की तरफ चलते हैं अगला question है मारा question number four अब यहां पे देखिए हम क्या डाल सकते more का use होगा नहीं यहां पे किसका use नहीं होगा more का use यहां पे नहीं होगा और फिर more का use यहां होगा नहीं मच का यहां पे use होगा नहीं क्यों नहीं होगा भाई मच का यूज क्यों नहीं होगा क्योंकि देखिए यह अपॉल्स्ट्री कारपेट यह सब क्या हैं यह सारे के सारे कॉंपरेटिव डिगरी की बात होगी यहां पे कोई कॉंपरेजन है नहीं तो मच सौरी मोर होगा नहीं अब हमारे पास दो आप्शन बचे सो के साथ भी ऐस का यूज किया जाता है ठीक है दोनों के साथ ऐस का यूज किया जाता है अब हम लोग यहां पे फस गए परिसान होते हुए नजर आएंगे सर दोनों के साथ अगर आईज लगता है और यहां पे आईज लिखा हुआ है तो हम सो वाला यूज करें या सच वाला यूज करें क्लियर तो इसके लिए अभी आप देखिए थोड़ी देर पहले हम लोगों को यहां पे एक ओप्शन गिवन था सच एज यह देखिए गिवन था हमने आपको क्लोस्टेस के क्लास में पहले से बता रखा है कि ऐसा कोई भी कोश्टन जिसमें आपको कन्फ्यूजन होता है आ अब जरह देखिए यहाँ पे सो भी लिखा जा सकता है सच भी लिखाजा सकता है अब देखिए सच के साथ आज का यूज यहाँ पे पहले से ऑलेडी गिवन है तो हम क्या करेंगे हम उसी को आंसर करेंगे without logic भी ना, किसी logic के अब हमें आप answer कर देंगे such, ठीक है, such as न की so as, तो so cancel हो गया, हमारा correct answer बन गया, such as बात समझ में आ रही है, close test एक ऐसा section है, जहां से आप 5 out of 5 निकाल के ले जा सकते, मतलब 5 के 5 question आप सही बना के आ सकते, और 5 question ये दिया आपका सही होता है, तो आपको number कितने मिलेंगे 10 number मिलेंगे, आपका scoring हाई हो जाएगा, next चलते है question number 5 के तरफ, देखे, question number 5 में हम लोगों को क्या करना है question number 5 में देखिए, किसकी बात की जा रही है तो question number 5 में बात की जा रही है यहाँ पे देखे, search as, यहाँ पे फिर से देखे लिखा हुआ such as, यहाँ भी such as, यहाँ भी such as इसलिए हम लोगों ने यहाँ भी use कर लिया, such as तो such के साथ as का use करते हैं comparison को दिखाने के लिए भी समानता बताने के लिए भी example देने के लिए भी और यहाँ पे देखे, इन सभी में search as का use क्या गया है example को देने के लिए ठीक है, उदारन के तौर पे किसी बात को बताने के लिए अब यहाँ देखे, tire tire कहाँ बने का भाई, industry में ठीक है, यह flame proof lining, अब यह मान लिजे कि आपको नहीं आता है, अब यह driver का seat belt बनता है, यह कहाँ बनता है, यह भी बनता है, industry में ठीक है, मतलब यहाँ industry से related कुछ बाते की जा रहे है ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या होना चाहिए, इससे related word आप उठाईए, देखे, सारे के सारे option भी industry से related ही, given ठीक है, अब जराद ध्यान देजिए parts, अब यह part क्या है भई, तो यह है एड्जेक्ट, sorry, यह क्या है नाउन है, ठीक है, parts क्या है नाउन है, मतलब कि नाउन के पले हैं क्या आना चाहिए, तो यहाँ आना चाहिए, एड्जेक्टिव क्याना चाहिए एड्जेक्टिव हाना चाहिए clear अब देखें यह industrialized यह होगा नहीं यहाँ पर क्यों नहीं होगा भाई industrialized है ed लगा हुआ अर्थात यह verb है ठीक है और industrialized parts नहीं होता ठीक है तो यह cancel हो गया industrialist क्या होते है भाई जैसे मुके सम्मानी इज एन इंड़स्टियलिस्ट परसन ठीक है उद्द्योग पती है तो यह व्यक्ति के बारे में बात नहीं कर रहा है यह बात कर रहा है वस्तु के बारे में तो यह cancel हो गया अब यह industrial के last में देखे एल लगा हुआ यह हो सकता है यह industry क्या होता है भाई noun होता है ठीक है तो अब आप यहाँ पे ज़रा ध्यान से देखे कि क्या हम डाल सकते industrial parts डालेंगे या industry parts डालेंगे चूकि यह noun है और यह parts भी noun है तो हमें यहाँ पे industry लिखने की कोई ज़रूरत नहीं होगी अब हम लोग क्या लिखेंगे तो हम लोग लिखेंगे adjective that is option number B clear है बात समझ में आ रही है अब इस close day से हम लोग बाहर निकलते हैं चलते हैं कुछ और नए question की तरफ यहाँ पे देखें यह क्या है तो यह एक idiom है bank for the buck अब buck क्या होता है भई तो buck होता है उस डॉलर क्या होता है यूएस डॉलर यानि currency यानि कि क्या है वो पैसा है bank क्या होता है bank होता है जोर का आवाज ठीक है जोर का आवाज strong voice ठीक है अब ज़र देखें तो पैसे के लिए चिलाना जोरदार आवाज करना इसका मतलब कि जो भी इंसान ऐसा करता है उसके पैसे का क्या बहुत value है पैसे का बहुत importance है वो पैसे के पीछे बहुत भागता है ठीक है वही बात क्यों पैसा पैसा करती है ठीक है तो इसमें अब इससे related आप option ढूंड़िए dash against something मने किसी चीज के खिलाप आप रेखांखी चीज़ more value for money यह हो सकता है less value for money तो यह तो होगा नहीं यह होगा नहीं sorrowful hurt मतलब एक दुखी दिल एक परिसान दिल तो इसका दिल से कोई रिस्ता नाता नहीं आंसर क्या बना आंसर बना option number B next यह देखें toxic क्या होता है जहरीला toxic जहरीला क्या करना है इसका तो इसका हम लोग करना है antonyms harmful नुकसान दे venom inus venom क्या होता है तो venom होता है poison venom का मिनिंग क्या होता है poison lethal जानलेवा healthy अब इसका क्या करना था opposite तो opposite के लिए toxic opposite क्या हो जाएगा healthy toxic का जहरीला खाना हम लुखा रहे है ठीक है तो उसका क्या हो जाएगा healthy food हो जाएगा next आगे बड़े यहां से अब देखें यहां पे आपको एक अच्छा सा rearrangement का question देखने को मिल रहा है इस question में जितने भी sentences आपको ABCD करके given है इसमें यदि आप एक नजर डालें तो कहीं भी किसी भी पार्ट में आपको कोई भी प्रॉपर नाउन दिखाई नहीं दे रहा है अब हमने आपको पहले से बता रखा है कि यदि प्रॉपर नाउन वाला sentence ही हमारा पहला sentence होता है अब चुके इसमें हमें कोई प्रॉपर नाउन नहीं दिखाई दे रहे तो हम लोगों को यहां पे होगा confusion किसको हम पहला रखे और किसको दूसरा रखे ज़रा option का game खेले यहां देखे option जो हम लोगों को दिखाई दे रहा है उस option के according दो option सुरूरा एसे दो option सुरूरा है बी से मतलब कि पहला sentence सी नहीं होना है पहला sentence डी नहीं होना है इनी दोनों में से कोई एक हमारा पहला sentence बनेगा आईए ज़रा a को पढ़े when we got near जब हम लोग नजदीक पहुँचे we saw it was the steam अच्छा मतलब पहले किसी चीज की चर्चा हो गई है उसके नजदीक जब हम लोग पहुँचे है तो पता चला कि यह तो steam है ठीक है ज़रा b को पढ़े we saw in the distance a great column of smoke देखे यह आपको याद रखना चाहिए column of smoke यह क्या है collocation ठीक है धुआ का जो ऐसे उसका जो लहर निकलता है ठीक है ग्रूप में collected part जो निकलता है उसको करते है स्मोग उसको करते है column of smoke ठीक है तो अब जरह देखे अब यहां से यह clear हो गया कि यह होगा हमारा first sentence बी होगा हमारा first sentence तो बी हमारा first होगा तो यह दोनों option cancel होगा अब इन ही में से कोई एक होगा हमारा पहला देखे बी के बाद सी दिया हुआ बी के बाद सी दिया हुआ अब सी के बाद हमें देखना है कि ए होगा या डी होगा तो सबसे पहले आप what से सी पढ़ लीजिए we wondered if it came from a chimney or a burning house मतलब जो column of smoke था जो दूर से हम लोगों को दिखाई पड़ा उसको देख करके हम लोगों को आश्चर हुआ कि यह चिमनी से निकल रहा है या कहीं किसी चीज के घर से जलने का धुआ है ठीक है burning house मैंने कहीं कोई घर जल रहा है किसी घर में आग लगई हो कहीं यह उसका धुआ तो नहीं है ठीक है अब सी के बाद हम लोग पढ़के देखे एको एको पढ़े जरा when we got near अच्छा जब हम लोगों को यह confusion हुआ तो confusion हुआ शरी हुआ उसके बाद हम लोग उसके नजदिक है क्लियर सी बात है कि सी के बाद क्या आएगा यह आ जाएगा जर अब यह जो sentence D है यही आपको confuse करेगा यह क्या करेगा यही आपको बुरी तरीके से confuse कर देगा और इसके खारण आप तैन नहीं कर पाएंगे कि इनका sequence क्या होगा ठीक है तो आपको जरा सा भी परिसान होने की जरूरत नहीं है देखें यहाँ पे BC तो clear है BC के बाद अब क्य आएगा यह आएगा तो आप सिंपल सा अपना answer ढूंडने के लिए चले जाएए और BC को ढूंड लिजे इनका grouping इनका sequence जहां कई भी मिला वही होगा हमारा answer ठीक है यह first में रहेगा कि last में अब इससे भी हमें कोई मतलब नहीं BC और आपके option में जहां कहें भी यह given होगा यह जिसमें आप में से maximum बच्चे confused होते हुए नजर आते नेक्स्ट आगे चलते हैं अगले कोशन में देखे हम लोगों को क्या करना इसमें यह एक idiom है to fight tooth and nail सब्सकुल होते हैं तूद का मतलब दात नेल का मतलब नाकुन भी होता है ठीक है नेल का मतलब कांटी भी होता है लोहे के जो नेल होता है जिसको लोग दिवाल में ठोकते हैं अब ज़रा ध्यान दिजिए कोई सरार्ती छोटा सब बच्चा हो बहुत ज़्यादा सरार्ती हो नौटी हो बदमास हो ठीक है और आप कभी उसको पकड़ने का प्रयास किजिए कभी आप उसको पनिस करने का प्रयास किजिए ठीक है वो आपसे बचने के लिए क्या करता है के उपर कर लेता है मतलब आपको नूचने का दाज से काटने का प्रयास करता है अपना हर संभाव प्रयास करता है जो कुछ भी कर सकता है करता है अब इससे related option आप जारा ढूंड लीजिए to use unusual weapons to fight यह weapons आ गया हतियार आ गया तो बच्चे के पास कोई हतियार होता नहीं है फ़ले कैंसल हो गया है to keep the enemy guessing about the weapons इसमें भी वीपन की चर्चा हो गए कैंसल to silently leave the scene of battle युद्भूमी की चर्चा हो गए यह भी कैंसल to fight or compete with great great ferocity and intensity मतलब पूरे ताकत के साथ पूरे जूसोखरोस के साथ जो भी आप कर सकते हैं वो करना तो answer क्या बनेगा यह होगा ठीक है बात समझ में आ गई next यहां से आगे बढ़ते हैं अगले question में चलते हैं इस question में देखे हम लोगों को क्या करना है तो incorrect word को ढूँदना है इंकरेक्ट word हम लोगों को ढूँदना है यह स्वार्ग से related से seasonal क्या होता है जो season से related हो रिलेटेड हो मौसं से related हो इह जिमनास्टिक क्या होता है जिमनास्ट समझते है जो ओलम्पियाड वगेरा नहीं ओलम्पिक गिम्स ओलम्पियाड पढ़े लिखे लोगों के लिए होता है स्कॉलर्स के लिए होता है इंटेलिजन्ट बच्चों के लिए होता है ओलम्पिक गिम्स समझते है जो चाइना में हो होता है जापान में होता है यूएस में होता है अलग-äलग जगण पे होता है उस में जो भाग लेते हैं उसको कहते है जिमनास्ट वर्ड है जिमनास्ट responds स्क फल डिस्लिंग घलत है तो इस question का answer step 9 फी तीक है आगे बढ़ते हैं से work and domestic dash made causal short tempered short tempered मतलब जल्दी गुसा होने बाला अब ज़र आप देखे यहाँ पे जो काम करने का लेबल है वो किसी के ओपर जरूरत से ज़्यादा काम का प्रेशर आप डाल देंगे तो वो इंसान कैसा हो जागा short tempered हो जाएगा ठीक है अब इससे related what आप ढूंड़िए देखे फोर्स का मतलब क्या बल ताकत वेट भार ग्रैविटी गंभेरता प्रेशर तो वर्क के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं वर्क के साथ हम लोग वर्क फोर्स यूज नहीं करते है वर्क वेट यूज नहीं करते है वर्क ग्रैविटी नहीं होता है वर्क प्रेशर होता है यह को लोकेशन है इसको आप याद रखने का प्रयास करेंगे वर्क प्रेशर नेक्स्ट यहां से आगे चलते हैं लोग अगला कोशन क्या करना है तो यह ग्रामर का कोशन है इस question में हम लोगों को ढूनना है कि वो कौन सा section है जिसमे grammatical error है जहां पे grammar की गलती है sentence जैसे ही आप पढ़ना सुरू करेंगे it it कैसा होता है singular singular के साथ क्या यूज करते है has का यूज करते है न कि have का तो यही वाला part हमारा answer बन गया तो इसका answer यह रहा option number a यह था subject work agreement का question ठीक है next यहां से आगे बढ़ते है अगले question की तरफ चलते है इस question में देखे यह narration का question है इस question में आपको क्या करना है तो इस तरीके के question को बनाने के लिए हमने आपको पहले से बता रखा है कि यदि reporting verb past में हो यह देखें reporting verb कहा है past में है तो इसका जब भी कभी हम लोग direct से indirect बनाते है तो हमने क्या बता है सीधा आप tense का verb पकड़िए tense का verb पकड़िए और उसको पकड़के check कर लिजे वही आपका answer दे जाता है तो यहां पे देखिए यह जो reported speech है इसका tense क्या है इसमें देखिए यहां पे क्या लगा हुआ is लगा हुआ और यह कहा है past में तो यह is indirect में कहां convert हो जाएगा was में convert हो जाएगा आज आईए इस was को ढूणना हम सुरू करें यहां देखिए was हमें दिखाई दिया इस question में second वाले में देखिए was है क्या is है is है तो यह cancel third वाले में देखिए क्या दिखाई दिया is के जगा will cancel fourth वाले में देखिए was के जगा क्या दिखाई दिया had तो यह भी cancel एक ही option सीधा answer ठीक है कितना आसान है इस टाइब के question को बनाना बीना question को पढ़े हुए आसानी से आप narration और wise के question को बना सकते यहां पर आता है इस question में देखिए harmony क्या होता है भाई so hard harmony का मतलब so hard इस question में देखिए करना क्या है इसमें भी हम लोग को करना है antonyms opposite meaning बताना है ठीक है so hard जैसे हम लोग कहते हिंदों, मुसलिम से किसाही, चारो, भाई, भाई तो इस तरीके से हम सबों के बीच में क्या होता है सामाजिक, सो hard बना हुआ है ठीक है जैसे हम लोग सब लोग आपसे मिल्यूल किराते है ठीक है accord का मतलब होता है सहमती conflict का मतलब होता है लडाई, जगड़ा, अमीटी का मतलब होता है friendly Concord का मतलब होता है सामतितो, accord कहिए, concord कहिए, harmony कहिए ये तीनों same mode है, ये word, ये word, ये word, तीनों के meaning same और अगर synonyms की बात करें तो अमीटी भी same हो जाएगा एक ही opposite meaning वाला word बचा, conflict तो ये होगया हमारा answer next यहां से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं, अगले question में ये देखे हमारे सामने, फिर एक नया question है, ये किसका question है ये भी है sentence rearrangement का, अब ज़रा इस question में देखे, यहां पे देखते के साथ आपको दिखाई दे रहा है, कि ये जो sentence है, ये किसे शुरू हो रहा है, ये शुरू हो रहा है, देर से किसे शुरू हो रहा है, देर से यदि कोई भी sentence सुरू होता है, उसको छोड़के और किसी भी sentence में कहीं कोई प्रोपर ना हुन हम लोगों को दिखाई न पड़े तो संभावना होती है कि देर वाला जो सेंटेंस है उससे हमारा पहला सेंटेंस सुरू हो सकता है ठीक है तो यह हमारे रियर्णेमंट का फर्स सेंटेंस हो सकता है आगे ज़रा पड़की देखे यहां पर यूज क्या पहली बार की जाती है तो हम लोग उसके पहले यूज़ करते है आर्टिकल ए एन का और फिर नेक्स टाइम जब उसकी चर्चा होती है दूसरी बार तीसरी बार या उसके आगे जब भी कभी उसकी चर्चा होती है तो उसी नाउन के साथ हम लोग यूज़ करते है आर्टिकल द अब ज़रा आप ध्यान से देखिए यहाँ पर फुलिस किंग ठीक है फुलिस कहा है एडजक्टिव है तो किंग के लिए यूज कर लिए गया अब यहाँ पर देखिए यूज कर लिए गया दो किंग मतलब क्लियर हो गया कि यह हमारा पहला होगा और यह हमारा दूसरा होगा हुआ है और ए में देखें किंग के पहले अलगा हुआ है तो जाहिर सी बात है कि आर्टिकल एन वाला पहले नंबर पर आएगा उसके बाद आएगा आर्टिकल दो वाला ठीक है तो इस कॉंसेप्ट के अधार पर हमारा आंसर क्या बनना चाहिए एडी वाला तो आप एडी का और सीधा आंसर करके आगे निकल जाएए नेक्स्ट यहां से आगे चलते हैं कुछ और नए कोशन की तरफ अगला कोशन किया अप्लेस इन लार्ज इंस्टिश्यूशन किसी बड़े संस्था में एक ऐसा चीज एक ऐसा जगह जो उनको या ऐसे लोगों की देख बाल के लोग बिमार होते अरथा करें से ब्weet किसे बड़ी संस्था में एक ऐसा जगह जो बीमार लोगों के लिए संस्था में ब्रresh होता है जैसे किसी खान को रखे जाता है उस जगह को क्या कहते हैं तो कहते हैं यह भी आपके सस्य एक्जाम में ना जाने कितनी बार रिपीटेड वोल है ठीक है डॉर्मेट्री क्या होता है दर्मसाला जहां बहुं सारे लोगों को एक साथ रखा जाता है ठीक है अब यह देखे यह हॉस्टल होगा नहीं कोशन के यह भी है one word substitution का a sentimental longing sentimental मतलब भावनातमक longing का मतलब क्या होता है a strong desire to get something ठीक है किसी चीज को पाने की तिवर इच्छा चाहत for a period or in the past अतीत के याद हो अतीत की याद से जुड़ा हुआ है अतीत पास्ट का जो मेमोरी है उससे जुड़ा हुआ ठीक है emotional attachment memory किसी भी प्र crave क्या होता है यह भी होता है a strong desire to do something a strong desire to do something a strong desire to get something ठीक है किसी चीज को प्राप्त करने की पाने के तिवर इक्छा emotion भावना nostalgia nostalgia अतीत की भावना में याद में खो जाना अतीत की याद में खो जाना डूब जाना तो इस question cancer क्या बनेगा इस cancer बनेगा option number d इस question cancer क्या बनेगा तो इस question का 90 number cancer बनेगा nostalgia यह बनेगा हमारा correct answer next यहां से आगे बढ़ते हैं इसमें देखिए हम लोगों को क्या find करना incorrectly spelled word हम लोगों को ढूंडना है यह देखिए incriminating incriminating मतलब इसका क्या होता है इसका spelling correct है इसका meaning होता है किसी को दोसी आपरादी साबित करने के लिए उसके खिलाब सबूत जुटाना इकठा करना ठीक है यह देखिए un pretenses is un pretenses का spelling गलत है यहां पे इस की जगा यदि हम लोग टी कर दे इस की जगा टी कर दे तो यह इसका correct spelling ह हो जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा answer cancellation आप समझते हैं यह रद करना समाप्त करना embodiment क्या होता है साकार रूप लेना जैसे हम सब लोग जानते हैं कि इस वर यह नेचर जो है time to time साकार रूप लेता है ठीक है इस वर को कोई देख नहीं सकता लेकिन इस वर time to time अलग-अलग समय पे मानौ शरीर के रूप में जन्म लेकर हम आपके जैसे जो इंसान है इनको rectify करने का प्रयास करते हैं ठीक है असान सा question था इसका answer वही बनेगा अब इसके option में देखे हम लोग and cheap ओला का लिखा है यहां पे लिखा है अर्थात option नमबर B next आगे बढ़ते हैं यहां से अगले question में देखे some people were tired of the long desk in front of the mall and left without entering मतलब कभी कभी Sunday वगेरा को क्या होता है कि जो एक famous mall होता है हमारे आपके सहर में उस mall के बाहर लंबी लाइन गए होती है और कई लोग इस लंबी लाइन से पक जाते उब जाते और उब के भीना mall में एंटर के हुए वह Серब बाहर चले जाते कि सिंद्न दूसरे प्लेस पर चले जाते ऐसी बात यहां पर कहीं गईं तो लंबी लंबी लाइन में कहां इंतजार करना इंतजार करने से related what हम लोग ढून तो डोगें यह देखे wait इंतजार करना हो सकता है यह wait मतलब बारी यह होगाने west बरबाद करना यह होगाने यह West मतलब होता है कमर इसका कमर से कोई मतलब नई है आंसर क्या बनेगा option number Yeah तू मेक सम्वन और सम्थिंग वीकर किसी चीज को कमजोर बनाना कैसा बनाना कमजोर बनाना वीक करना वाइटलाइज का मतलब क्या होता है किसी चीज को ससक्त बनाना तू मेक सम्वन और सम्थिंग स्टॉंग किसी चीज को ससक्त बनाना मजबूत बनाना एनिमेट का मतलब होत बने रहना तो अब इस कोश्चन में करना क्या था करना क्या था इसका से मिनिंग वाला वोड़ तो से मिनिंग वाला वोड़ क्या मिल जागा option नमबर C, यह हो गया हमारा answer. नेक्स्स ती यहाहं से आगे बढ़ते हैं चलते हैं अगले question की तरफ यहां पे इस question में क्या करना है इसका हमें passive बनाने क्या बनाना है, तो इसका बनाने हम लोग को passive, अब passive active के लिए हमने आप को क्या बता है कि वाइस के किसी भी question को solve करने के लिए आप सिर्फ और सिर्फ उसका main verb पकड़िए क्या पकड़िए main verb पकड़िए और main verb को पकड़िए उसके tense को पकड़ लेजिए main verb का जो tense है उसके according आप उसका active passive बना देजिए ठीक है उसी को सिर्फ आपको check करना होता है यहां पर आईए इस question में देखें यह वोर तो वियर मतलब होता है पहनना वियर वोर वोर अब यह जो वोर है इसका tense का इसका वर्ब का form कौन सा है वोर का second form अर्था ते इसका tense क्या है past indefinite past indefinite में यह active है इसका passive हम लोगों को बनाना है passive कैसे बनाते है past indefinite का was वर्ब प्लस वर्ब का third form ठीक है तो was वर्ब के साथ क्या हो जाएगा देखें यह abroad बेल ठीक है यह कैसा है singular है तो singular है object passive का यह बने का subject तो इसके लिए हम लोग क्या यूज करेंगे was का यूज करेंगे आईए option में हम लोग चेक कर ले was और इसका third form अर्था तो was वर्ब चेक करना सुरू करें यहाँ देखे was वर्ब है क्या नहीं है नहीं है तो यह option number is cancel second में चले was वर्ब है यह हो सकता ह third में देखे was worn है क्या नहीं है was worn है नहीं है नहीं है तो यह भी cancel लास्ट वाले में यह was worn है क्या had been worn है यह भी cancel एक ही option था was worn का option number B very easy to solve next आगे बढ़ें अगले question की तरफ यह हमारा आज का last question है देखे इस question में क्या है भाई can you give me so many examples ठीक है अब देखे so many examples इसमें हम लोगो को improvement यहां पर करने की जरूरत है so many examples of ठीक है अब जड़ा देखे इसके लिए improvement के लिए हम लोगों को क्या क्या award given some few examples some more examples some many examples यहां पर many की कोई जरूरत नहीं है so many already लिखा हूँ है so many मतलब इतने सारे धेर सारे तो इसके लिए हम लोगों को ज्यादा बेतर option लगता है some more कु examples का मतलब क्या कुछ और उदारन some few examples कुछ थोड़ा सा ठीक है और यह some many मतलब कुछ कई कुछ और कई यह दोनों एक साथ लगाने की कोई जरूरत नहीं है some और many दोनों का use एक साथ करने की कोई जरूरत नहीं है यह error का part बनेगा ठीक है तो यह already incorrect है और some के साथ few लगाने का कोई मतलब नहीं बनता है ज्यादा बहतर option है कि हम यूज करें option number B का some more examples ठीक है clear तो इसी के साथ आज के इस practice session को हम लोग यहां पर समात करते हैं हम आसा करते हैं कि जिस तरीके से हम आपको analyze करके बता रहे हैं इसी तरीके से आप भी जो भी set लगाते हैं practice question जहां से भी करते हैं या testory जहां कहीं से भी आप solve करते हैं उसमें आप अपने आपको इसी तरीके से set को analyze करके उसको लगाईए या लगाने के बाद set को analyze कीजिए फिर उसको next time फिर से बना के देखिए ठीक है आपके efficiency आपका score आपका accuracy सब पहले की तुलना में काफी बहतर होता हुआ नजर जाएगा ठीक है चलिए तो आज के class को इन पर समाप के जाए मिलते हम लोग अगले class में तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत आभार बहुत धन्यवाद